Assalamualaikum दोस्तों, आज की वीडियो में आपके साथ कुछ ऐसे स्पेशल पॉइंट शेयर करूंगा जो कि बर्ड्स को घर लाते साथ ही फ़ौरन ब्रीड लेने के लिए इंतहाई ज़रूरी है। तो फ़र्क नहीं पड़ता आपके पास बजीज हो, लव बर्ड्स हो, कॉकटेल हो, अगर आप चाहते हैं आपके पास ज़्यादा क्वांटिटी में अंडे और बच्चे आएँ तो आज की वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो भी शुरू कर लेते हैं आज का टॉपिक। तो दोस्तों, जब कभी हम अपने घर बर्ड्स लेकर आते हैं तो हमारी सबसे बड़ी ख्वाहिश ये होती है कि ये हमारे पास ब्रीडिंग करें ताकि हमें फ़ायदा हो। और जब आपके पास बर्ड्स की ब्रीड आना स्टार्ट हो जाती है तो आप उनका और ज़्यादा ख्याल रखते हैं, उनको अच्छी डाइट और विटामिन और कैल्शियम देते हैं, जिससे आप अपने शौक़ को एंजॉय करते हैं। तो आज की वीडियो में आपके साथ चार ऐसे स्पेशल पॉइंट शेयर करूंगा जिनको अगर आप फॉलो कर लेंगे तो इंशाल्लाह आपके पास भी अच्छी ब्रीडिंग आएगी। तो बात कर लेते हैं पहले पॉइंट के मुतालिक जो कि है एनवायरनमेंट के बारे में। यानी कि जब कभी आप घर पर बर्ड्स लेकर आते हैं तो आपने एक बात का ख्याल लाजमी रखना है कि पहले वो किस माहौल में थे और अब आपने उनको किस किस्म का माहौल देना है। यानी कि अगर आप जहां से बर्ड्स ला रहे हैं वो कॉलोनी के आदी है तो आपके पास कॉलोनी सिस्टम में अच्छी ब्रीडिंग आएगी, जबकि अगर आपने उन्हें पहले पोर्शन केज में रखा हुआ था तो आपके पास बर्ड्स पोर्शन केज में अच्छी ब्रीडिंग करेंगे। तो ये कुछ बेसिक से पॉइंट होते हैं जिनको अगर आप जहन में रख लेंगे तो आपके पास तमाम बर्ड्स अच्छी ब्रीडिंग करते रहेंगे। इसके बाद बात करते हैं दूसरे पॉइंट की जो कि है टेम्परेचर के बारे में। यानी कि बर्ड्स की ब्रीडिंग के लिए जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है वो 20 से लेकर 25 डिग्री के दरमियान होता है। तो आपने इसी के दरमियान टेम्परेचर रखना है। अगर टेम्परेचर इससे ऊपर होगा या नीचे जाएगा तो आपके बर्ड्स ब्रीडिंग पर नहीं आएंगे। और एक बात का ख्याल लाजमी रखना है कि आपने अपने लोकल एरिया का बर्ड्स ख़रीदना है। यानी अगर पंजाब में रहने वाले दोस्त कराची से बर्ड्स मंगवाएंगे तो आपके पास वो सेट होने में बहुत टाइम लगा देंगे, क्योंकि कराची का टेम्परेचर गर्म होता है जबकि पंजाब का टेम्परेचर सर्दी के मौसम में शदीद सर्द और गर्मी के मौसम में शदीद गर्म होता है। तो आपने लोकल एरिया के बर्ड्स को अपने पास रखना है, इसलिए वो आपके पास सेट हो जाएंगे और आपके पास अच्छे तरीके से ब्रीडिंग करते रहेंगे। इसके बाद बात कर लेते हैं तीसरा पॉइंट जो कि बहुत ही बेसिक है लेकिन इसका रिजल्ट काफ़ी लॉन्ग होता है। यानी कि आपने इस बात का ख्याल लाजमी रखना है कि आपने बर्ड्स के केजेस को किस तरह से लगाना है, पहले बर्ड्स किस तरह के केज में थे, अभी आपने कौन से केजेस का इस्तेमाल करना है, और सबसे बढ़कर केजेस की डायरेक्शन क्या थी, यानी कि इंडोर सेटअप था, आउटडोर सेटअप था। अगर आप इन चीज़ों का ख्याल रखेंगे तो आपके बर्ड्स अच्छे से ब्रीडिंग करेंगे। और बाज़ औक़ात तो ऐसा भी होता है कि अगर हम आठ पोर्शन वाले केज की बात कर लें तो जो पेयर हमारे पास नीचे वाले खानों में ब्रीडिंग नहीं कर रहे होते, अगर आप उसको उठाकर ऊपर वाले खानों में छोड़ देंगे तो आपके पास ब्रीडिंग आना स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि कुछ बर्ड्स रोशनी के आदी होते हैं और कुछ अंधेरे के। तो अगर आप इन बेसिक पॉइंट का ख्याल रखेंगे और अपने बर्ड्स पर अच्छे से नज़र रखेंगे तो आपको ईजिली आइडिया हो जाएगा कि किस चीज़ को आप फॉलो करेंगे तो आपके पास ब्रीडिंग जल्दी आना स्टार्ट हो जाएगी। इसके बाद हमारा चौथा और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि है बॉक्स और मटकी के बारे में, क्योंकि अगर आप ये सही तरीके से नहीं लगाते तो आपके बर्ड्स कभी भी ब्रीडिंग नहीं कर सकते। तो आपने करना क्या है कि पहले आपके बर्ड्स मटकी में ब्रीडिंग करते रहे हैं तो आपने बॉक्स का इस्तेमाल कभी नहीं करना, और अगर आपके बर्ड्स बॉक्स के आदी हैं तो मटकी का इस्तेमाल ना करें। इस तरह से वो बहुत ही देर से मटकी को सिलेक्ट करेंगे और ब्रीडिंग भी आपके पास नहीं आएगी। और आपने मटकी के सामने एक स्टिक लाजमी लगानी है ताकि फीमेल आसानी से मटकी के अंदर चली जाए।
और ईजिली अपने बच्चों को फीड करवा सके और फीमेल बहुत जल्दी मटकी सिलेक्ट कर लेगी। तो दोस्तों ये छोटी-छोटी बात को अगर आप फॉलो करते हैं तो आपके बर्ड्स जल्दी और अच्छी ब्रीडिंग शुरू कर देंगे और हर मटकी में छः से सात अंडे बच्चे आ जाएंगे। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक लाजमी करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।